नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो आइए देखते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Enforcement Sub Inspector परीक्षा की तैयारी करने वाले हैं हम, और इसमें हम देखेंगे 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे और ये हम डेली बेसिस पर करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में जो शेड्यूल है, हम किस तरीके से अपना जो रिवीजन है किस मोड में करेंगे। तो पहले हम मंडे को करेंगे इंडियन पॉलिटी, भारतीय राज्य व्यवस्था, फिर हिस्ट्री इतिहास करेंगे, ज्योग्राफी करेंगे, साइंस करेंगे, इकोनॉमी करेंगे फ्राइडे को, डेज भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। सैटरडे को करंट अफेयर, संडे को मिसलेनियस। ये इसलिए ऐसे कर दिया गया है ना कि सब सारे स्टूडेंट का सब कुछ तो वीक नहीं होता, बहुत लोग अपने तरीके से रिवीजन कर रहे होते हैं, तो अपना अपना जिसको जो एरिया वीक लगता है वो आप अपने पर्टिकुलर दिन पे आके भी आप देख सकते हैं वीडियोस को। और अगर आपको सब कुछ का रिवीजन करना है, क्योंकि ये क्विक वीडियोस होगा, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर, और जहाँ पे डिस्कशन की ज़रूरत है वहाँ पे डिस्कशन कर दिया जाएगा, तो ये कहीं ना कहीं आपको रिवीजन में फ्रूटफुल होगा, क्योंकि ये अपडेटेड सिलेबस के ही अकॉर्डिंग है, जो अभी ट्रेंड चल रहा है उसके बेसिस पे ही क्वेश्चन को लिया गया है, ठीक है। तो ये फ़ायदेमंद ही होगा कहीं ना कहीं। और हाँ, इसका आपको आंसर कैसे करना है, इसको आंसर आप कर सकते हैं, जो कमेंट बॉक्स में है उसमें आप कमेंट करके आप चेक कीजिएगा, और चेक ही कीजिएगा, ये नहीं कि आप आंसर सुन क्वेश्चन देख रहे हैं क्वेश्चन का आंसर सुन रहे हैं, तो इससे आपको फ़ायदा नहीं होगा। आप वीडियो को पॉज करिएगा, अपना आंसर नोट डाउन कीजिएगा, उसके बाद देखिएगा कि क्या आंसर है, ठीक है। और आप क्या कर सकते हैं, हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसमें आप उसमें भी आप जुड़ सकते हैं ताकि आपको पीडीएफ मिल सके, और भी बहुत सारा जो कंटेंट होता है, जो हम बहुत सारा नोट्स देते रहते हैं ना, तो वो वहाँ पे मिलेगा आपको। सब कुछ को यूट्यूब पे लाना उतना मतलब नहीं हो पाता, उतना टाइम नहीं रह पाता, तो आप वहाँ पे जुड़ जाइए ताकि हमारा आपको मटेरियल भी मिलते रहे और आप रिवीजन करते रहें, ठीक है। तो आइए देखते हैं आज का लेसन। आज के लेसन में कौन सा संडे, हाँ ठीक है, मिसलेनियस करते हैं आज हम। <clears throat> विषय है विविध, तो आज हम जो भी मिक्सचर है बहुत सारे सब्जेक्ट्स को एक ही वीडियो में देख लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो है ये ये तो साइंस है, ये भी साइंस, हाँ ठीक है, ये विज्ञान के क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन यहाँ पे विज्ञान के दिख रहे हैं। चलिए इसको सॉल्व करते हैं जल्दी से। किसी वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर करता है, इसमें अब आपको बताना है कि किसी वस्तु पर किया गया कार्य किस चीज़ पर निर्भर करता है, ठीक है। विस्थापन पर, विस्थापन और बल के बीच के कोण पर, आरोपित बल पर, या वस्तु के प्रारंभिक वेग पर। तो वीडियो को पॉज करके आप आंसर नोट कर लीजिए अपना। दूसरा क्वेश्चन है, किसी वस्तु में उसकी स्थिति के कारण संचित ऊर्जा क्या कहलाता है? गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, विद्युत ऊर्जा, क्या कहलाता है? आपको ये बताना है इसका आंसर भी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जूल किसका मात्रक है? जूल किसका यूनिट है, आपको ये बताना है यहाँ पे। शक्ति का सबसे छोट सब शक्ति की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो ये आपको बताना है कि पावर की सबसे छोटी यूनिट जो होती है उसको हम क्या कहते हैं।
ठीक है, चलिए अब <clears throat> इसका आंसर बताते हैं। तो किसी वस्तु पर किया गया कार्य निर्भर करता है, किस चीज़ पर निर्भर करता है? ये वस्तु के प्रारंभिक वेग पर निर्भर करता है। फिर किसी वस्तु में किस, उसकी स्थिति के कारण संचित ऊर्जा क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है स्थितित, स्थितिज ऊर्जा कहलाता है, पोटेंशियल एनर्जी कहते हैं हम इसको। निम्नलिखित में से जू, जूल किसका मात्रक है? तो जूल किसका मात्रक है? कार्य का मात्रक है, वर्क का। फिर शक्ति की सबसे छोटी इकाई ये वॉट हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है, तो ये हो जाएगा सारा आंसर डी, यहाँ बी, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने प्रथम बौद्ध परिषद की अध्यक्षता की थी? आपको बताना है आंसर। और फिर दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अशोक की संरक्षण में पाटलिपुत्र, ये पटलीपुत्र नहीं पाटलिपुत्र है, में आयोजित तीसरी बौद्ध परिषद परिषद की अध्यक्षता की थी? किसने की थी? फिर गौतम बुद्ध को बोधि वृक्ष के नीचे डैश की उम्र में ज्ञान प्राप्त हुआ था। फिर चौथा क्वेश्चन है, बुद्ध की शाब्दिक अर्थ क्या है? बुद्ध का शाब्दिक अर्थ क्या है? ठीक है, चलिए आप आंसर करते हैं इसको। यहाँ पे क्या हो जाएगा आंसर? यहाँ पे है, निम्नलिखित में से किसने प्रथम बुद्ध बौद्ध परिषद की अध्यक्षता की थी? तो किसने की थी? महाकश्यप ने। <clears throat> फिर अशोक की संरक्षण में पाटलिपुत्र में आयोजित तीसरी बौद्ध परिषद की अध्यक्षता की थी मोगालीपुत्र टिस्सा ने। <clears throat> Buddha Buddha, Gautam Buddha को बौद्ध वृक्ष के नीचे किस उम्र में मिला था ज्ञान? आ, उनको मिला था सेवन, ये हो जाएगा सी हो जाएगा, थर्टी फाइव के एज में उनको मिला था। बुद्ध का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? तो ये दोनों होता है, जागृत भी होता है, प्रबुद्धता भी होता है, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा ए एंड बी बोथ। चलिए नेक्स्ट कर लेते हैं। प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगने वाला समय डैश है। ठीक है, तो ये ना ऑप्शन डिपेंडेंट है चीज़, बीपीएससी में आया हुआ ये क्वेश्चन, तो उसमें लिखा हुआ था ट्वेंटी सेकेंड, तो आपको अराउंड यही करना है, एट मिनट्स तो रहेंगे प्लस कुछ सेकंड्स भी रहेंगे, तो एटीन सेकेंड ट्वेंटी सेकेंड के सबसे पास है, तो हम इसको टिक करेंगे यहाँ पे। सौर मंडल के निम्नलिखित में से किस ग्रह को लाइंग प्लैनेट कहा जाता है? लाइंग प्लैनेट किसको कहा जाता है? अरुण ग्रह को कहते हैं हम। वो उल्काएं जो पूरी तरह से नहीं जलती हैं और पृथ्वी की सतह पर पहुंच जाती हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम उल्का पिंड कहते हैं। धूल और गैसों से बना खगोलीय पिंड है, उसको हम क्या कहते हैं?
हम्म, बताइए क्या कहते हैं इसको हम? उसको हम उल्का कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत में आने वाला पहला यूरोपीय था? हम्म कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा पुर्तगाली। Portuguese were first to come to India okay फिर यूरोप से भारत तक केप रूट की खोज किसने की थी? ये बताना है आपको। तो केप रूट की जो खोज खोज करता थे, डिस्कवर किया था जिन्होंने, उनका नाम है वास्को द गामा। किसने वास्को द गामा को अफ्रीका से भारत तक अपना रास्ता खोजने में मदद किया था? किसने किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अहमद इब्न मजीद ने। नेक्स्ट, भारत में भारत में निम्नलिखित में से किस पुर्तगाली गवर्नर ने साम्राज्यवाद की नीति की शुरुआत की थी? ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा अल्फांसो डी अल्बुकर्क। ठीक है, तो पता चल गया यहाँ पे ए हो गया, यहाँ पे बी हो गया, यहाँ पे सी हो गया, यहाँ पे डी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। E governors governance services India limited ने हाल में ही उन्नत भारत अभियान के तहत किस शिक्षण संस्थान के साथ समझौता किया था? ठीक है, तो आपको बताना है आंसर आईआईटी रुड़की है या आईआईएम अहमदाबाद है या आईआईटी कानपुर है या दिल्ली विश्वविद्यालय है। इसका आंसर आपको बताना है अभी। हम्म तो इसका आंसर है आईआईटी कानपुर। किस प्राइवेट कंपनी ने हाल में ही अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के लिए कार्गो विमान लॉन्च किया? ठीक है, तो आपको बताना है बोइंग था या स्पेस एक्स था या लार्सन एंड टर्बो था या लॉकहीड मार्टिन था। तो इसका आंसर हो जाएगा space X. Bombay stock exchange ने अपने बोर्ड में पहली बार स्वतंत्र महिला निदेशक के तौर पर किसे नियुक्त किया? ये पहली बार है ना, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन के लिए। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज भी न्यूज़ में ही रहता है। और ये पहली बार वुमेन का इंडिपेंडेंट सिलेक्शन हुआ है as a MD director, sorry MD नहीं डायरेक्टर। तो इसमें आपको ये जानना ज़रूरी है। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा जयश्री व्यास, वो उनको चुना गया था। ठीक है, विश्व का कौन सा पहला देश जिसमें जलवायु आपातकाल लागू किया गया था? आपको बताना है answer. France, Britain, America, Canada. क्या है आंसर? तो इसका आंसर है ब्रिटेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं जल्दी से। हाल में ही किस देश में 4500 वर्ष पुराने दो गुंबदों की खोज की गई जिसमें अवशेष एवं कुछ पुरातन कलाकृतियों कलाकृतियां प्राप्त हुई हैं? आपको बताना है आंसर। सूडान, भारत, मिस्र, अफगानिस्तान। इसमें से क्या है आंसर?
तो ये तो गैस भी मार सकते थे आप मिस्र में। निम्न में से किस देश को 7 मई 2019 को फिर से अंतर सरकारी मंच आर्कटिक परिषद का पर्यवेक्षक चुना गया? बताना है आपको आंसर, भारत, नेपाल, चीन या रूस। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है भारत। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने अमेरिका और किस देश के बीच हालिया तनाव की स्थिति को दुनिया की अर्थव्यवस्था के लिए खतरनाक बताया है? अरे हाँ, चलिए इसका आंसर बताइए जल्दी से। नेपाल, भारत, चीन, पाकिस्तान में इसका आंसर हो जाएगा चीन। किस मंत्रालय ने भारतीय मूल के उन लोगों की काली सूची को समाप्त कर दिया जिन्होंने भारत में कथित उत्पीड़न की याचिका के तहत विदेश में शरण ली थी? आपको बताना है मंत्रालय का नाम, गृह मंत्रालय है या रक्षा मंत्रालय है या सूचना एवं प्रसार मंत्रालय है या इनमें से कोई नहीं है। तो ये सब काम गृह मंत्रालय का ही होता है। आंसर हो जाएगा गृह मंत्रालय। लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम। भारतीय नौसेना की अग्रणी मिसाल विध्वंसक आईएनएस रंजीत कितने साल तक सेवा देने के बाद 6 मई 2019 को सेवा मुक्त हो गया? इसका आंसर आपको बताना है। 40 साल, 50 साल, 36 साल, 30 साल। क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है 36 साल। ठीक है, तो ये था हमारे 25 महत्वपूर्ण क्वेश्चन। करंट अफेयर्स हम स्टार्ट कर रहे हैं मई के महीने से, अब तक करेंगे, मई में एग्जाम होने वाला है तो हम एक साल का जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स है उसको रिवाइज कर लिया करेंगे। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। ये सब हमारा इनिशिएटिव है। ये सब वीडियोस अगर आता है तो आपको, अगर आप अपने अपने जोन के अपने अपने प्रिपरेशन के हिसाब से आप देख सकते हैं। दरोगा वाला देख सकते हैं आप, इकोनॉमिक सर्वे वाला देख सकते हैं, अगर बीपीएससी की प्रेप कर रहे हैं या फिर दूसरे एग्जाम्स में भी ये आएगा। बीपीएससी मेंस राइटिंग के लिए आप ये वाला मॉडल आंसर जब डिस्कस होगा वो आप देख सकते हैं। और हमारा दूसरा चैनल यूपीएससी वाला चैनल सिविल्स तैयारी को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूपीएससी के लिए क्रैश कोर्स उस पर फ्री ऑफ कॉस्ट अभी स्टार्ट किया गया है पंद्रह मार्च से, आज से ही। ठीक है, तो उसको भी सब्सक्राइब करके वहाँ पे भी आप इस फ्री सर्विसेज का फ़ायदा ले सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आता है तो आपको क्या करना है, आपको उसको लाइक करना है और शेयर करना है अपने स्टूडेंट्स ग्रुप में, ताकि सब लोग की आ, मतलब सब लोग को इसका बेनिफिट मिल सके। ठीक है, और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, have a good day.